तो भाई लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा मेरी ये जो ढाई साल पुरानी प्ले स्टेशन फाइव है, वो ऐसे मतलब खराब वराब हो गई है भाई, अब ढंग से काम नहीं करती, जो भी प्रॉब्लम थी मैंने आपको पहले भी बताई है, मैंने इसको दो बार रिपेयर भी करवाया बट स्टिल रिपेयर होने के बाद भी वापस से दिक्कत आ रही है तो इसलिए मैं ये देखो भाई चमचमाती प्ले स्टेशन फाइव खरीद के लाया था। करोल बाग से और शॉप का नाम था समुराई कॉर्नर, पूरा ब्लॉग बनाया मैंने खरीदने का, कितने की पड़ी वो सब जाके देख लेना। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज भाई मैं इंडिया वाला लेकर आया हूँ, ये पीस इंपोर्टेड नहीं है तो प्रॉपर एक साल की सोनी की वारंटी मिलेगी अपने को, अब खराब हुआ तो सोनी वाले नया दे देंगे मस्त। तो आज की वीडियो में भाई इसकी फटाफट से एक तगड़ी सी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसको सेटअप करेंगे, आपको भी मैं स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज दिखाऊंगा कैसे क्या वायरिंग होती है, कैसे पूरा अकाउंट बनता है प्ले स्टेशन का, और साथ ही साथ भाई गेम कैसे इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि मैं खरीद के लाया हूं भाई इसके साथ G T A five PlayStation five वाला वर्जन। तो यार जितने भी लोग आप में से फर्स्ट टाइम कोई गेमिंग कंसोल खरीदने वाले हो, वो भी सीधा प्ले स्टेशन फाइव, तो ये वीडियो ना आपके लिए बनी है, एंड तक देखना। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे सोनी की ब्रांडिंग दे रखी है, एक ये येलो कलर का स्टिकर दे रखा है, जिसका मतलब होता है भाई ये वाला जो वेरिएंट है ना वो इंडिया का ही है, स्पेशली इंडिया में ही बिकने के लिए बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पे वन ईयर वारंटी लिखा हुआ है। तो अगर आप किसी भी स्टोर से खरीदते हो ना तो ये जरूर चेक कर लेना कि स्टिकर लगा हुआ मिले आपको। यहाँ पे भाई बड़ा सा प्ले स्टेशन फाइव बना हुआ है। एंड हाँ एक चीज और सच भाई, ये डिस्क वाला वेरिएंट है, डिजिटल भी इसमें आता है, बट मैंने लिया नहीं, मुझे डिस्क वाला ही पसंद है। ऊपर से इतने सारे गेम्स के कलेक्शन है भाई, डिस्क वाला तो फिर लेना तो बनता है ना यही। बाकी यहाँ पे पीएस का लोगो बना हुआ है, पी एस फाइव लिखा है, प्ले स्टेशन फाइव लिखा है, और ये थोड़ी बहुत रेटिंग्स वगैरह दे रखी है। अच्छा इस गेमिंग कंसोल में ना भाई आप एट के लेवल तक की गेमिंग कर सकते हो एंड फोर के वन ट्वेंटी हर्ट्ज की भाई साहब। बाकी एच डी आर का सपोर्ट मिलता है। एम आर पी की बात करें तो fifty four thousand nine hundred ninety rupees. पहले जब ये लॉन्च हुआ था इंडिया में forty nine thousand nine hundred ninety rupees M R P था, बट प्ले स्टेशन वालों ने पांच हजार रुपये बढ़ा दिए, और फिर भी आपको अब डिस्काउंट विस्काउंट अच्छा मिल जाएगा क्योंकि स्टॉक की दिक्कत नहीं है मार्केट में। बैक साइड में लिखा हुआ है भाई प्ले लाइक नेवर बिफोर, और कुछ अलग अलग लैंग्वेजेस में लिखा है चीजें। बाकी स्टोरेज ऑप्शन आपको एक ही मिलता है एट ट्वेंटी फाइव जीबी वाला। एंड आपको पता ही होगा भाई ये आठ सौ पच्चीस जीबी की एस एस डी है, एस एस डी भी छोड़ो अल्ट्रा फास्ट एस एस डी है। अनबॉक्सिंग करने के लिए भाई डब्बे में दो सील है, एक ये रही और एक ये रही, मतलब मेन सील तो ये है भाई, यहाँ पे सोनी भी लिखा हुआ है तो इसको हटाते हैं फटाफट से। अगर ये डब्बे में नहीं दे रखी ना भाई तो मत लेना, दूसरा पीस मांग लेना उनसे, वरना ऐसे सील खुली हुई लेनी नहीं चाहिए। इसके बाद भाई ये वाली सील हटा लेते हैं फटाफट। बाकी अनबॉक्सिंग करना सिंपल है भाई, डब्बे के अंदर एक और डब्बा मिलेगा। वैसे तो मैं अपने चैनल पे इसकी ऑलरेडी अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ ढाई साल पहले, बट मैंने सोचा अब इंडियन वेरिएंट लेकर आए और ढाई साल हो चुके तो एक फ्रेश अनबॉक्सिंग वीडियो बना ली जाए। निकलने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है भाई, कहाँ निकल गया शुक्र है। तो ये देखो ऊपर का डब्बा काफी हल्की क्वालिटी का है, बट प्रिंट व्रिंट अच्छा कर रखा है सोनी वालों ने। बाकी अंदर देख लो ये येलो कलर का वारंटी कार्ड मिला है, तो इससे भी पता चलता है कि ये इंडिया वाला ही वेरिएंट है, क्योंकि जो दुबई या दूसरी कंट्रीज में आता है उसमें ये येलो कार्ड नहीं निकलता। तो अनबॉक्सिंग के टाइम पे ये भी चीज ध्यान रखना भाई, इसके बिना वारंटी नहीं मिलेगी इंडिया में। चलो जी चलो फाइनल अनबॉक्सिंग करी जाए यहाँ से डब्बे की। ओ भाई साहब ये डब्बा अच्छा खासा मोटा बना हुआ है, अच्छी क्वालिटी का। लेट्स गो भाई, नया कोई भी कंसोल लेकर आओ ना, हाँ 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 खुशबू आ रही है मस्त।
लो जी लो, पहले तो अपना पी एस फाइव ही निकाल लेते हैं, मस्त एकदम। सेफ्टी का ना ध्यान रखा हुआ है, ये देखो अंडे की ट्रे जैसा मटेरियल यूज किया हुआ है दोनों तरफ, ताकि ऐसे टूटे फूटे ना शिपिंग के दौरान। ये अपनी मेन प्ले स्टेशन फाइव है, इसको साइड में रखते हैं अभी। बाकी इस वाले डब्बे के अंदर एक और डब्बा है भाई, जिसमें अपनी एक्सेसरीज निकलेगी इसकी। ये लो जी आ गया, और डब्बा खाली हो चुका है, इसको फेंकते हैं भाई। इसके अंदर भैया पहले तो कुछ यूजर मैनुअल्स जो हमें भाई ऑब्वियसली पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा मिलती है एक भाई पावर केबल जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, और ये इंडिया वाला वेरिएंट है जैसे कि मैंने बताया, तो स्विच भी जो है ना इंडिया का ही मिलेगा। इसके अलावा भाई अपना एक ब्रांड न्यू चमचमाता हुआ व्हाइट कलर का ही कंट्रोलर मिलता है भाई साहब, मस्त एकदम। नो डाउट भाई अभी तक जितनी भी प्ले स्टेशन लॉन्च हुई है उन सब में से सबसे बेस्ट कंट्रोलर पी एस फाइव का ही है, जो हैप्टिक फीडबैक और ऐसे वाइब्रेशन फीचर मिलते हैं ना, नेक्स्ट लेवल। इसके अलावा जी एक हमें यहाँ पर USB type C to USB A cable मिल जाती है कंट्रोलर को चार्ज करने के लिए, क्योंकि एक्सबॉक्स की तरह भाई इसमें ना कोई भी आपको अलग से बैटरी नहीं मिलती, आप सीधा इसको चार्ज करो। और बैटरी बैकअप भी ना काफी अच्छा खासा है, मतलब मैं ढाई साल से यूज कर रहा हूँ तो मेरे को कभी कभी तो भाई हफ्ते हफ्तों चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ती, मस्त चल जाती है बैटरी। इसके अलावा भाई एक ये कंपार्टमेंट है जिसके अंदर हमें एक ये स्टैंड मिलता है और एक मिलती है भाई मस्त वाली एच डी एम आई केबल। जैसे कि मैंने डब्बे में आपको दिखाया था भाई, ये कंसोल आपको एट के लेवल तक की गेमिंग करवा देता है, इसलिए ये जो एच डी एम आई केबल भी है ना बहुत बढ़िया क्वालिटी की है। बट एक शिकायत है कि ना इसकी जो लेंथ है भाई वो इतनी कुछ खास नहीं है। ये देखो, मतलब जिसका टीवी और टेबल थोड़ा दूर है ना उनको दिक्कत हो सकती है, तो उनके लिए यही ऑप्शन है कि नई केबल लेकर आओ, क्योंकि ये इतनी लंबी नहीं है। ये देखो, मतलब अब कितना ही है भाई, मेरे हाथ भी ऐसे पूरे स्ट्रेच नहीं हो पा रहे, बट मेरे को इतनी लंबे की जरूरत है नहीं, मेरा काम चल जाता है। इसके अलावा भाई एक ये स्टैंड मिलता है जिसके ऊपर आप इसको वर्टिकली और ऐसे हॉरिजॉन्टली दोनों तरीके से प्ले स्टेशन फाइव को खड़ा कर सकते हो या लेटा सकते हो। और इसी में देखो ऐसे सीक्रेट कंपार्टमेंट बना हुआ है, यूं इसको टर्न करेंगे तो अंदर एक पेच निकलता है, और ये पेच कहाँ यूज होगा वो मैं बताऊंगा अभी। अभी चलो अपनी पहले चमचमाती प्ले स्टेशन फाइव को ऐसे अनरैप किया जाए। ओ भाई साहब क्या मस्त ऐसे लश्कारे मार रही है, देख रहे हो, गजब। बच गई भाई। चलो जी लो, ये है अपनी प्ले स्टेशन फाइव इंडियन वेरिएंट और वो भी डिस्क वाला। अब इसको देखो स्टैंड पे अगर मुझे खड़ा करना है ना, ज्यादातर लोग वैसे इसको इसी तरह ही रखते होंगे क्योंकि ऐसे ही ये मस्त लगती है, बट आप इसको वैसे लिटा के भी रख सकते हो, बट पर्सनली मुझे भी ऐसे खड़े करके ही मस्त लगता है। तो सिंपल है भाई इसको लगाने के लिए। सबसे पहले ये नीचे आपको गोल सा छेद दिख रहा है ना, इसमें से ये ढक्कन हटाना है इसका ऐसे। उसके बाद भाई इसके स्टैंड को इस तरह से फिट करना है। अब वैसे तो आप इसको ऐसे भी डायरेक्टली रख सकते हो अगर, अगर आपको ज़्यादा हिलाना विलाना नहीं है, बट फिर भी ये जो साथ में स्क्रू दे रखा है ना, ये अगर आप कस दोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर एक बार ही परमानेंट जुगाड़ हो गया, बार बार ये हिले डुलेगा नहीं ऐसे। और इसके लिए भाई पेचकस की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ऐसे ही हाथ से आप पकड़ के टाइट कर सकते हो। तो ये देखो अब जितना मर्जी इसको हिला लूँ भाई मैं, लेकिन ये निकलेगा नहीं और अब आराम से ऐसे खड़ा हो जाएगा। ओए होए गजब। चलो अब इसकी फटाफट से एक ओवरव्यू की बात करते हैं, कौन कौन से आपको इसमें पोर्ट्स मिलते हैं देखने के लिए, फिर इसका सेटअप करेंगे बड़े से टीवी में। सबसे पहले भाई फ्रंट साइड में यहाँ पर हमारी डिस्क लगती है, यहाँ पे दो बटन दे रखे हैं, एक पावर के लिए और एक डिस्क इजेक्ट करने के लिए। एक यहाँ पे आपको टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा और एक नॉर्मल यूएसबी का पोर्ट। आगे की तरफ इतना ही था भाई। अब बैक साइड में देखते हैं, यहाँ पे आपकी पावर केबल लगती है, एक एच का स्लॉट दे रखा है, लैन केबल के लिए पोर्ट दे रखा है और दो यूएसबी नॉर्मल वाले स्लॉट्स है। मेरे हिसाब से ना इसमें दो एचडीएमआई के पोर्ट देने चाहिए थे, ऐसे मस्त ड्यूल मॉनिटर भी आप यूज कर सकते थे साथ में, और अगर एक पोर्ट खराब हो जाए तो दूसरे का ऑप्शन हो। और सबसे बेस्ट होता है एक एचडीएमआई और एक डिस्प्ले पोर्ट मिल जाता ना, फिर तो नेक्स्ट लेवल वाले मजे आ जाते। क्योंकि सबसे ज्यादा ना प्रॉब्लम प्ले स्टेशन में यही आती है कि एचडीएमआई स्लॉट जो है ना वो टूट जाते हैं या खराब हो जाते हैं बार बार निकालने लगाने की वजह से। तो अगर दो स्लॉट दे रखे होंगे ना तो थोड़ा अच्छा रहता है। बाकी ओवरव्यू में ज्यादा कुछ था नहीं, यही सारे पोर्ट्स थे। फ्रंट साइड में यहाँ पे भी देखो भाई ऐसे लोगो दे रखा है, कट आउट है ये प्रॉपर, ये देखो मतलब लोगो नहीं है, पूरा काट रखा है बॉडी में। नो डाउट भाई appearance wise and build quality wise Sony ने तगड़ा काम किया है। बट सच्ची बताऊं मुझे लगता है ये प्ले स्टेशन 5 का ना फैट वेरिएंट है, पी एस फोर की तरह ही ना पी एस फाइव में भी आपको स्लिम वेरिएंट देखने को मिलेगा इसके बाद, जो इससे थोड़ा सा पतला और हल्का होगा। और फिर उसके बाद हो सकता है सोनी वापस से पी एस फोर प्रो की तरह P S five, P S five pro भी लॉन्च कर दे, तो नेक्स्ट लेवल वाले सीन्स हो जाएंगे भैया। दस बारह साल बेचना भी तो है कंसोल, है ना। चलो अब देर नहीं करते हैं, फटाफट से गेमिंग रूम में चलते हैं, इसको सेटअप करते हैं, जी टी ए फाइव इंस्टॉल करते हैं और पूरा तामझाम गेमिंग करेंगे मस्त। सारी केबल्स कनेक्ट करने के बाद भाई हमें अपना कंट्रोलर कनेक्ट करना है प्ले स्टेशन 5 के साथ इस यूएसबी केबल के थ्रू। तो यहीं पे स्लॉट है, सीधा करते हैं भाई। इसके बाद भाई ये पीएस वाला बटन दबाना है हमें, तो लो जी गेम जो है वो अपनी स्टार्ट हो गई। अब जो है हम भाई ये केबल निकाल सकते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, मतलब ऑब्वियसली जरूरत पड़ेगी बट चार्जिंग के केस में पड़ेगी, वैसे नहीं। सबसे पहले तो भैया लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमें वाईफाई कनेक्ट करना है, अपना वाईफाई कनेक्ट करना जरूरी है भाई। फटाफट से कर दिया मैंने पासवर्ड वासवर्ड डाल के। अब ये डिस्प्ले एरिया एडजस्ट करने के लिए बोल रहा है, ये अपने टीवी के हिसाब से हम कर लेते हैं, डन। पावर ऑप्शन में हम भाई कस्टमाइज या फिर ऑप्टिमाइज्ड एक्सपीरियंस, हाँ यही करेंगे। फिर ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन है भाई, इस पे एग्री करना है। सॉफ्टवेयर अपडेट आया हुआ है बट ये अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। नाम भैया रख देते हैं anmol jaiswal. चलो जी आ गया लिखा हुआ welcome to PlayStation 5। अभी मैंने म्यूट कर रखा है टीवी को, इसलिए आवाज नहीं आ रही होगी आपको। एंड ये देखो भाई हमारी होम स्क्रीन जो है वो आ चुकी है। एंड अपनी जो जी टी ए 5 की डिस्क थी वो मैंने डाल दी है और कॉपी होना शुरू हो चुकी है। अराउंड 18 मिनट्स रह गए हैं, तो इसको फटाफट होने देते हैं भाई।
अभी जब तक गेम कॉपी हो रही है, सबसे पहले तो हम भाई प्ले स्टेशन स्टोर पे ना अपना अकाउंट बना लेते हैं। अब जिनके पास आईडी है ऑलरेडी वो सीधा साइन इन कर ले, और जिनके पास नहीं है उनको साइन अप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो भाई क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन आ गया है। सिंपल प्रोसीजर है, आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, देन उसके बाद अपना ईमेल आईडी डालनी है जो भी आपके पास है, उसके बाद पासवर्ड सेट कर लेना है, कंफर्म पासवर्ड पे क्लिक करना है। सिंपल से स्टेप्स है और आपका जो प्ले स्टेशन अकाउंट है वो बन जाएगा। अब मेरे पास क्योंकि ऑलरेडी है भाई अकाउंट, तो मैं सीधा बस साइन इन कर लेता हूँ। ये लॉग इन करने के बाद आप देख सकते हो ये पूछ रहा है कि अगर आप अपने प्ले स्टेशन 5 में कोई लॉग इन पासकोड लगाना चाहते हो, तो जी हाँ हम लगाना चाहते हैं, कुछ भी रख देता हूँ, फिर कर देते हैं भाई ओके। एंड लो जी लो, बस अपना जो है वो लॉगिन हो गया है। अब इससे क्या होगा, मेरा जो पुराने वाला प्ले स्टेशन था ना उसमें जितनी भी सेटिंग्स वगैरह या सेव गेम्स होगी वो मैंने पूरा लिंक कर दिया है, इसको सारी सेटिंग्स ना ऐसे रिस्टोर हो जाएगी मस्त। अभी सबसे पहले तो अपनी भाई गेम्स का कलेक्शन चेक कर लेते हैं जो जो हमने खरीदी हुई है।
लाइब्रेरी में जाएंगे, योर कलेक्शन, ये देखो भाई जितनी भी गेम्स थी मेरी वो सारी की सारी वापस आ चुकी है आईडी को लॉगिन करते ही। और मेरी जो प्ले स्टेशन प्लस की सब्सक्रिप्शन है ना वो भाई एक्सपायर हो चुकी है, क्योंकि मैं चार महीने से बाहर था लंदन ट्रिप पे, तो अब मैं इसको वापस से खरीद लूंगा। बाकी साथ ही साथ अपनी भाई जी टी ए फाइव भी ऑलमोस्ट बस कॉपी हो गई है, छह मिनट दिखा रहा है। तो कुछ इस तरह से ना अपने प्ले स्टेशन फाइव का आप पूरा का पूरा सेटअप कर सकते हो। गेम खेलते कैसे वो तो बताने की जरूरत नहीं है भाई, जैसी ये कॉपी हो जाएगी सिर्फ एक्स दबाना है मुझे और गेम जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। बाकी खत्म करते हैं यार चलो आज की वीडियो को। ये बचा हुआ पार्ट घर पे शूट कर रहा था मस्त, मैंने कहा आज सेटअप कर ही लेते और रात भर गेमिंग करूंगा, इतने महीनों से नहीं करी। बाकी आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।